हालो दोस्तों तो ये आज मैं आपको सिखा रही हूँ आप मोस्ट इंपोर्टेंट रात में क्या ऐसा कुछ लेकर सोते हैं जिसके वज़े से आपके पूरी रात एक फंक्शन एक सिस्टम है जो आपकी पूरी बोड़ी में चलता है तो वो आपको बता रही हूँ मैं यह है ट तो यह है हमारी हल्दी और यह पूरे परिवार के लिए आप बना सकते हैं रात में यह अध्रक है यह देखीं अ haar और यह आपको दाल चीनी को है आपको काली मिर्च यह के इस तो यह सारी चीजें आपको किस तरह से करनी है सबसे पहले पानी गरम किया हमने पानी हमने अभी फिरहाल एक कप पानी डाला है इसमें इसके बाद हम डालेंगे हमने इसको कदूकस कर लिया है तो कदूकस की हुई हमने हल्दी डाल दी इसमें हमने यही अद्रब इसको भी हमन इसको दाल चीनी चोड़ी Oliver कर लिए और छोकी इस टिक यह चोड़ी सिर्माट हीने चोड़ी बेंद sortir करके और इसको मैंढ डाल दूंगा अब इसमें ये काली मेर्चे, इसको मैंने दरदर थोड़ा सा कूट लिया है, ये डाल दिया हमने, अब ये देखिए, ये मेरी चाय त्यार है, खौल रही है, बहुत जादा भी नहीं उबालना है, बेलकुल एकदम कड़वी नहीं बनानी है इसको, दो-तिन उबाली आते ही इ इसको जैसे ही दो-तिन उबाली आएगी, स्लो किया पहले एक बार, फिर थोड़ा से एक बार तेज कर देंगे, एक बार फिर स्लो कर देंगे, एक बार फिर तेज कर देंगे, और बस इसको अब बंद कर दिया हमने, अब इसमें हम एड करेंगे, ये निबू है, या धनिवू एक कप पानी है इसमें आप चाहें तो पानी की मातरा बढ़ाए भी सकते हैं और फिर उसमें यह निवू डालेंगे निवू अब्जर्ब कर लेगा हमारी जो टर्मिरिक है जो हमारी अद्रख है डाल-चीनी है काली मिर्च है इन सब के लिए यह अब्जर्ब करन के लिए , ॡिटॉक्स करने के लिए बहुत ज्यादा ज्यादा ज्रूरी है, यह मैंनेते इसमें डाला है , ते दाल दिया।D तो इसको चानने के लिए हमें चनी लगाई है यह देखे चनी डालती है और इसको हम च्छान देगे यह देखे यह चाय तयार है कि इसमें आप चाहे तो थोड़ी सी शहत डाल सकते हैं काली मिर्च की जो काली मिर्च है वह रोगों को ठीक करने के लिए यूज में ली जाती है काली मिर्च के काफी अधिक और सद्धिय लाव है यह बात और कफ को नस्ट करती है और कफ तथा वाईयू को निकालती है यह भूप बढ़ाती है, भोजन को पचाती है, लीवर को स्वस्त बनाती है और दर्द और पीट के कई सारी कीड़े होते हैं उनको भी नस्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा सही होगी है काली मिर्च अद्रक इसका नेमित अगर प्रियोग करते हैं सेवन करते हैं तो हमारे शरी की शक्तियां बहुत दुरूस्त हो रहते हैं अदरक का नेमित जो भी सेवन करते हैं उनको, जिनको माईग्रीन हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा रहता हैं, उनका दर्थ बहुत कम हो जाता है, जिनको पीरेट में क्ई सारी प्रोब्लम्स होती है, पीट में दर्थ, अध्न, और कई सारी ऐसे दर्थ होते हैं तो वो अगर ब्राउन शुगर की साथ अद्रक की चाई पिए तो उनको काफी आरा मिलता है शुगर की सिकायत जिनको भी है जिनकी बहुत ज़्यादा शुगर हो रहती है उनके लिए भी यह अद्रक बहुत ज़्यादा फाइदे मंद होती है इसका नियमित अगर सेवन करते ह कभी कोई नुकसान की आशंका नहीं रहती है और कच्ची हल्दी के प्रॉपर्टी जित्ती भी है जित्ती भी रोग है उनका सारा मैंने सबसे पहरे देही दिया है आप देख सकते हैं